Don't buy MSI laptops question mark. ये थंबनेल देख के आपने इस वीडियो पे क्लिक किया है तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको इस इस वीडियो के अंदर मिल जाएगा totally. So why would I recommend anyone to buy MSI laptops and why wouldn't I recommend anyone to buy MSI laptops? तो इन दोनों सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे कि क्यों आपको एमएसआई के लैपटॉप्स परचेज करने चाहिए जो फिफ्टी थाउजेंड सिक्सटी थाउजेंड से नीचे आते हैं, अप्रॉक्सीमेटली वन लाख से नीचे आते हैं, तो ये लैपटॉप्स आपको बाई करने चाहिए और क्यों नहीं करने चाहिए, राइट। तो चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो सबसे पहली बात है कि मैं एमएसआई के लैपटॉप्स की मुझे बुरी चीज़ क्या लगती है और अच्छी चीज़ें क्या लगती हैं। तो सबसे पहले मैं बुरी चीज़ों के बारे में बात करूँगा कि अगर आप लेने वाले हो तो सबसे पहले आप बुरी चीज़ें देख लो, अगर आप कंफर्टेबल हो तो फिर अच्छी चीज़ों की तरफ जाओ, फिर आप अपना माइंड बना सकते हो कि आपको एमएसआई के लैपटॉप्स लेने चाहिए या नहीं लेने चाहिए। तो एमएसआई की सबसे बुरी चीज़ मेरे को क्या लगती है पर्सनली, तो सबसे पहली बुरी चीज़ है उसकी, वो है उसकी सर्विस। तो इंडिया के अंदर आपको पहली बात कि काफ़ी लिमिटेड सर्विस सेंटर्स मिलते हैं एमएसआई के। ज़रूरी नहीं है कि आपके सिटी, आप जहाँ भी लोकेलिटी में रहते हो वहाँ पे एमएसआई का सर्विस सेंटर अवेलेबल हो, ये होगी पहली चीज़। और अगर आपके आसपास कोई सर्विस सेंटर अवेलेबल है भी तो आपको किस टाइप की सर्विस प्रोवाइड करते हैं इस पर भी डिपेंड करता है बहुत ज़्यादा। तो एक मैं अपने फ्रेंड का केस बताता हूँ आपको। उसने MSI Modern 14 लिया था, 14 इंच वाला लैपटॉप है उसका, और जिसमें आई फाइव टेंथ जनरेशन लगा हुआ है। तो थोड़ा सा पुराना मॉडल है, अराउंड एक डेढ़ साल पुराना मॉडल है वो। तो उसके लैपटॉप में अब अभी चार पाँच महीने यूज़ करने के बाद बाकी सारी चीज़ें ठीक चल रही थी। चार पाँच महीने यूज़ करने के बाद कनेक्टिविटी की इशू आनी शुरू हो जाती है, जैसे उसका वाईफाई चला गया, कभी ब्लूटूथ नहीं है कनेक्ट हो रहा, कभी वाईफाई का आइकन ही गायब हो चुका है। तो ये आजकल काफ़ी कॉमन इशू है और मोस्टली मैं देख रहा हूँ ये एमएसआई के लैपटॉप्स में हो रही है। तो वो उस टाइम पे उसने ड्राइवर वगैरह अपडेट करके देखे, काम नहीं बना, तो वो गया अपने सर्विस सेंटर लेके। उस टाइम पे अंडर वारंटी था उसका लैपटॉप, तो वो सर्विस सेंटर लेके जाता है। तो उसके जो सर्विस सेंटर वाले बंदे हैं वो सॉफ्टवेयर हार्डवेयर इशू चेक करने के बजाय क्या करते हैं, नई विंडोज़ डाल देते हैं। और जो एमएसआई आप लैपटॉप एक परचेज़ करते हो विंडोज़ लैपटॉप, तो उसमें विंडोज़ अपने लाइसेंस के साथ आता है, जो आपको लाइफ टाइम फ्री सब्सक्रिप्शन के साथ आता है विंडोज़। उन्होंने क्या किया कि पायरेटेड विंडोज़ उसके लैपटॉप में डाल के उसको वापस कर दी। पायरेटेड विंडोज़ आप लैपटॉप में डाल के दे दे रहे हो अपने कस्टमर को, तो उसके कारण उसका लैपटॉप पूरा चला गया, सारे डेटा वगैरह उड़ गया उसका। तो फिर मैंने उसका उसके लैपटॉप में नया विंडोज़ डाउनलोड किया एंड फिर उसके सारे सेटअप करी। तो ऐसी सर्विस है एमएसआई वालों की। ये चीज़ मेरे को बहुत बुरी लगी। या तो आपको आपके पास आसपास सर्विस सेंटर आपको मिलेंगे नहीं, अगर मिलेंगे तो कुछ इस तरीके की सर्विस आपको वो देने वाले हैं। ये चीज़ हो गई। सबसे बड़ी जो नेगेटिव पॉइंट्स है ना एमएसआई की, वो यही थी कि उसकी सर्विस ख़राब है और सर्विस सेंटर्स भी अवेलेबल नहीं है इंडिया में। और दूसरी चीज़ है कि आपको बाकी सारी चीज़ें ऑलमोस्ट ठीक ठाक से मिल जाती हैं, लेकिन कनेक्टिविटी ये सब में इशू आपको आने लगती है। दूसरी चीज़ है कि आपको अगर एमएसआई का आप लैपटॉप बाई करते हो तो आपको या तो उन सारी ख़राबियों के साथ आपको यूज़ करना पड़ेगा, या तो अगर आपको बनवाना है तो आप बाहर जाके बनवाओ, या जिसके कारण वारंटी आपकी वॉइड होगी। वारंटी वॉइड होना कोई मतलब नहीं बनता है, क्योंकि वारंटी तो आपको वैसे भी क्या ही मिलने वाली है। और मैं अच्छी चीज़ों के बारे में बात करता हूँ, एमएसआई आपको फोर्टी थाउजेंड से नीचे value for money products provide कर रहा है, ये मैं बोलूँगा, क्योंकि अभी मेरे ग्रुप पे भी कुछ बंदे पूछ रहे थे और मेरे कमेंट्स में बहुत सारे कमेंट्स आए हुए हैं कि आप मुझे थर्टी थाउजेंड फोर्टी थाउजेंड के नीचे के बजट के अच्छे लैपटॉप्स बता दो।
तो कुछ लोगों के होते हैं कि उनको थोड़ी बहुत कैजुअल गेमिंग भी करनी होती है, उन किस कुछ लोगों का होता है सीन कि उनको चाहिए होती है लैपटॉप जो थिन एंड लाइट हो, बैटरी बैकअप अच्छी हो, कैरी करने में ईजी हो। तो मैं दिखाता हूँ आपको। तो चलते हैं अपने लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर। तो ये एक लैपटॉप है M S I Ryzen five fifty five hundred U. ये काफ़ी बेटर प्रोसेसर है इस रेंज के अंदर। ये फोर्टी टू नाइन नाइन्टी आपको दिख रहा होगा अभी प्राइस, लेकिन अभी आप अगर कार्ड्स वगैरह के ऑफर लगाओगे, यहाँ देख सकते हो बैंक ऑफर ये टेन परसेंट समथिंग समथिंग, यहाँ पे आप लगाओगे तो थर्टी नाइन थाउजेंड का आपको ये लैपटॉप पड़ रहा है। तो थर्टी नाइन थाउजेंड आपको फिफ्टी फाइव हंड्रेड यू प्रोसेसर मिल रहा है, जो काफ़ी अच्छी बात है, राइट। तो यहाँ पे आपको एट जी बी का RAM, five hundred two G B की S S D, Windows eleven pre installed आता है, फोर्टीन इंच का आपको laptop, one point three K G, काफ़ी थिन एंड लाइट रहता है लैपटॉप। मैंने मेरे फ्रेंड का अभी लैपटॉप मैं कैरी करता हूँ। एंड मैंने एक अपने चैनल पे वीडियो पे अपलोड करी थी Ryzen five forty five hundred U वाले मॉडल की, तो आप देख सकते हो उस वाले वीडियो में मैंने बताया कि क्या प्रोज एंड कॉन्स है। और मैं उस उस वीडियो में कंपनी से बायस्ड होकर मैंने वीडियो नहीं बनाई थी, मैंने बस बताया था कि लैपटॉप की बिल्ड मेरे को कैसे लगी, लैपटॉप की ओवरऑल परफॉर्मेंस मेरे को कैसी लगी। तो लैपटॉप के बारे में मैंने बात करी है, मैंने ब्रांड को थोड़ा सा इग्नोर किया उस वाले वीडियो में कि अगर आपको एम एस आई का ये वाला मॉडल लेना है तो क्या चीज़ें अच्छी मिलेंगी, क्या चीज़ें ख़राब मिलेंगी। तो ओवरऑल आपको हर एम एस आई के मॉडर्न लैपटॉप जो है, मॉडर्न फोर्टीन, मॉडर्न फिफ्टीन लैपटॉप्स, वो सारे के रिव्यू ऑलमोस्ट मैं सेम ही दूंगा, क्योंकि ओवरऑल बाहर से बिल्ड सेम ही होती है। सर्विस के बारे में मैंने आपको अभी बताया कि कैसी है। और लॉन्ग टर्म में मैं बोलूँगा चल जाते हैं एम एस आई के लैपटॉप्स, अगर कोई इशू नहीं आता तो लोग तीन तीन साल यूज़ करते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती उन्हें। लेकिन अगर इशू शुरू होती है तो वही कनेक्टिविटी इशू या फिर किसी का बैटरी इशू या फिर थर्मल्स वगैरह तो ठीक ठाक ही रहते हैं, कुछ खास आप एक्सपेक्ट करोगे नहीं तीस चालीस हज़ार के लैपटॉप से कि आपको गेमिंग करा दे, थर्मल्स अच्छे हो या वीडियो एडिटिंग करा दे। लेकिन ये लैपटॉप जो आप स्क्रीन पर देख रहे हो ना अभी फिफ्टी फाइव हंड्रेड यू वाला लैपटॉप, ये आपको काफ़ी ठीक गेमिंग करा देगा। एंड मैंने फोर्टी फाइव हंड्रेड यू वाले लैपटॉप पे भी अपनी वीडियो एडिटिंग करी थी, तो काफ़ी मैंने उस वीडियो वाले वीडियो में शायद वो क्लिप वगैरह भी ऐड करी है कि कैसी वीडियो एडिटिंग वो करा देता है। तो मैं आई बटन में लिंक दे दूँगा उस वाले वीडियो की, आप जाके देख सकते हो। तो आपको ओवरऑल एक आइडिया मिल जाएगा कि एम एस आई का ये वाला लैपटॉप परचेज़ करो या fifty five hundred U, forty five hundred U, सारे बाहर से सेम आते हैं, बस अंदर में प्रोसेसर का चेंज है। तो आपको ओवरऑल एक आइडिया लग जाएगा कि कैसा लैपटॉप है वो। इसका तो मैं अलग से वीडियो नहीं बना सकता क्योंकि ये वाला मॉडल मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है। तो ओवरऑल मैं बता देता हूँ, ये आपको पंद्रह सौ का डिस्काउंट यहाँ मिल जाएगा इस वाले ऑप्शन पे। जाओगे आप एक्सिस बैंक का क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड लगाते हो, पंद्रह सौ का डायरेक्ट ऑफ मिल जाएगा। एंड मैं आपको आपको प्राइस ट्रैक करके दिखाता हूँ। यहाँ आप देख सकते हो थर्टी नाइन थाउजेंड का ये लैपटॉप मिल रहा था, मतलब एम आर पी ही, मतलब ये जो लिस्टेड प्राइस है यहाँ पे वही थर्टी नाइन थाउजेंड थी। एंड यहाँ पे अभी इन्होंने थोड़ा सा प्राइस बढ़ाया, वो शाम तक कम ही कर देंगे ये। तो ये थर्टी नाइन थाउजेंड में मिलेगा। उसके ऊपर से आप कार्ड डिस्काउंट्स लगा सकते हो, तो thirty six thirty seven thousand के अंदर आपको ये लैपटॉप मिल जाएगा। किन लोगों को ये लैपटॉप रिकमेंड करूँगा, तो अगर आपका बजट टाइट है थर्टी फाइव टू थर्टी नाइन या फोर्टी थाउजेंड तक ही आप अपने बजट को पुश कर सकते हो, या मैक्सिमम बजट ही आपको फोर्टी थाउजेंड से नीचे है, तब मैं आपको एम एस आई का ये वाला लैपटॉप रिकमेंड कर सकता हूँ, क्योंकि इसकी प्रोसेसर अच्छी है, थिन एंड लाइट वेट है, आपको विंडोज़ इलेवन प्री इंस्टॉल मिल जाता है, आपको छोटी कॉम्पैक्ट साइज़ फोर्टीन इंच का लैपटॉप मिलता है। अगर आपको कैरी वगैरह भी करना है ईजिली आप अपने कॉलेज वगैरह ले जा सकते हो, घर पे ऑफिस पे जहाँ भी ले जाना ले जा सकते हो, ईजी टू कैरी होता है ये मैं कहूँगा, क्योंकि मैंने अभी गेमिंग लैपटॉप यूज़ कर रहा हूँ वगैरह एडिटिंग वगैरह करने के लिए। एच पी बोली इस लैपटॉप के बारे में मैं बताऊँगा आपको अभी।
तो ये थोड़ा सा बल्कि हो रहा था, ढाई के जी का लैपटॉप है मेरा, तो उसको मैं मैनेज करना मेरे को आता है कैसे करना होता है। लेकिन आपको अगर थिन एंड लाइट लैपटॉप चाहिए, थर्टी, थर्टी नाइन थाउजेंड से नीचे का बजट है आपका, फोर्टी थाउजेंड से नीचे का बजट है आपका, तब मैं आपको ये लैपटॉप रिकमेंड कर सकता हूँ बाई करने के लिए। अगर आपको ओवरऑल लैपटॉप की परफॉर्मेंस, बिल्ड क्वालिटी वगैरह वगैरह चीज़ें जाननी है तो आप उस वाले वीडियो को देख सकते हो जो मैंने अभी आपको बताया, जो मेरे चैनल के ऊपर है अभी। तो यही एक कंडीशन है जिसके कंडीशन के अंदर मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप इस लैपटॉप की तरफ जा सकते हो, या फिर आपको इससे बेटर लैपटॉप रिकमेंड करूँगा, वो है आपका एक रियलमी का लैपटॉप आता है, मैं आपको दिखाता हूँ सर्च करके अभी। तो ये देख लो फोर्टी वन नाइन नाइन्टी तक इस लैपटॉप की प्राइस गई हुई है। अगर आप फोर्टी थाउजेंड, ये भी फोर्टी थाउजेंड से नीचे आपको मिल जाएगा, आप कार्ड डिस्काउंट्स लगाओगे, दो-, डेढ़ हज़ार का डिस्काउंट तो यहाँ मेरे को डायरेक्ट दिख रहा है, एंड ये भी डेढ़ हज़ार का डिस्काउंट आप आई सी आई सी या, या फिर एक्सिस बैंक क्रेडिट कार्ड लगा सकते हो। इस पर आपको direct one to fifteen hundred something का डिस्काउंट मिल जाएगा, एंड प्राइस भी ड्रॉप होगी इसकी। आप देख सकते हो यहाँ पे फोर्टी वन नाइन नाइन्टी में मिल रहा था, अभी, अभी कब मिल रहा था, अभी देखो इक्कीस सितंबर को मिला है, बाईस सितंबर को मिला है, तेईस सितंबर से इन्होंने प्राइस इंक्रीज़ किया है, इक्कीस और बाईस को था। आप थोड़ा सा वेट कर लो, एक बार प्राइस ट्रैक करके देख लो इसकी। आ, ये एक्सटेंशन है बाई हटके करके कोई एक्सटेंशन, या फिर आप आपको एक फ्लिप शॉप भी करके ये भी एक्सटेंशन है, ये वाला एक्सटेंशन, ये भी आप डाउनलोड कर सकते हो अपने ब्राउज़र के अंदर, जिसको यूज़ करके आप अपने प्राइस ट्रैक कर पाओगे। वैसे अगर आपको लैपटॉप लेना है तो आप लैपटॉप दिन में तीन चार बार देख ही लेते हो अपडेट करके प्राइस। और ये लैपटॉप काफ़ी सही है, इसकी बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छी है, बिल्ड क्वालिटी के मामले में काफ़ी सही लैपटॉप है, मैंने बहुत लोग को देखा यूज़ करते हुए। बिल्ड क्वालिटी मेरे को पर्सनली काफ़ी अच्छी लगी है इसकी। एंड अदरवाइज़ आप तो यूट्यूब पे जाके वीडियोज़ देख ही सकते हो कि कैसा बिल्ड क्वालिटी है, क्या है। मैं आपको ऑप्शंस दे रहा हूँ कि अगर आपको एम एस आई की तरफ नहीं जाना है, आप रियलमी ले सकते हो। रियलमी के सिवा आपके पास एक और ऑप्शन आता है रेडमी का, एक रेडमी का भी मैजिक बुक करके था, रेडमी एक बुक प्रो, हाँ ये देख सकते हो रेडमी बुक प्रो। ये लैपटॉप आपको थर्टी नाइन थाउजेंड का भी दिख रहा है। ये भी आई फाइव इलेवन जनरेशन है, ये भी वन, ये वन पॉइंट एट के जी के साथ आता है, लेकिन फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच का लैपटॉप है। अगर आपको फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच चाहिए ये ले सकते हो, फोर्टीन इंच चाहिए रेड, रियलमी बुक ले सकते हो ये वाला। एम एस आई आप लेने के लिए रेडी हो, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है एम एस आई के लैपटॉप के साथ, तो आप देख सकते हो ये वाला laptop M S I modern fourteen fifty five hundred U, ये काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर है। ये हो गए थर्टी, थर्टी नाइन थाउजेंड या फोर्टी थाउजेंड से नीचे के लैपटॉप्स। अगर आप अपना बजट तीन चार हज़ार भी पुश कर सकते हो ना तो फोर्टी थाउजेंड से, अगर आप forty one to forty five thousand के प्राइस ब्रैकेट पे जा सकते हो, तो मैं आपको बताता हूँ कौन से लैपटॉप उसको बाई करने चाहिए। तो ये रहा मेरा ग्रुप, ये BottleNeck Tech का ग्रुप है, मैं हर वीडियो के लिंक में डालता हूँ इसका डिस्क्रिप्शन। तो अगर आप इस ग्रुप को ज्वाइन करते हो, यहाँ पे मैंने काफ़ी सारे लैपटॉप के डील्स दिखाए थे, जैसे आप देख सकते हो ये सारे लैपटॉप के डील्स मैंने भेजे थे अपने ग्रुप के अंदर। एक बंदे को लेना था, इस बंदे को शायद, तो मैंने लैपटॉप के लिंक्स भेजे थे ग्रुप के अंदर। तो मैं आपको बताता हूँ फोर्टी वन से फिफ्टी, फोर्टी फाइव थाउजेंड के अंदर आपको लेना है। तो ये मेरा लैपटॉप है HP Pavilion Gaming, इसका मैं मॉडल आपको बता देता हूँ, बहुत लोग पूछ रहे थे। This is the model E C two double zero four A X, ये वाला मॉडल है मेरा, जिसकी वीडियो मैंने अपने चैनल पे अपलोड करी हुई है। तो आई बटन में उसका भी लिंक मिल जाएगा आपको। इसकी भी फुल रिव्यू मैंने एट मंथ्स के बाद यूज़ करने के बाद करी थी इसकी रिव्यू, इसका ये फुल रिव्यू आपको मिल जाएगा। तो देखो मैं आपको अपना ऑर्डर दिखाता हूँ, ये देख रहा forty eight thousand four hundred, fifty eight thousand four hundred ninety, मतलब मेरे को सिक्सटी थाउजेंड के करीब पड़ा था ये लैपटॉप। मैंने परचेज़ किया था इसको दो अक्टूबर लास्ट ईयर, राइट। तो अब अराउंड आपको इसका एक साल हो गया। और अभी आप देख सकते हो फोर्टी नाइन थाउजेंड लिस्टेड प्राइस है, forty nine nine eighty eight ninety listed price है, लेकिन आपको कार्ड डिस्काउंट्स वगैरह लगा के ये फोर्टी सिक्स थाउजेंड तक का पड़ रहा है लैपटॉप। और इस रेंज में इससे बेटर लैपटॉप आपको नहीं मिलने वाला। ये मैं पर्सनली यूज़ कर रहा हूँ एक साल से, मेरी सारी वीडियोज़ इस पर एडिट हुई हैं, जितने भी मैं गेमिंग करता हूँ, कुछ भी करता हूँ, ये सारे मेरे अपने इस वाले लैपटॉप पे ही होती है। तो अगर आपको एम एस एच पी की तरफ जाना है, एच पी काफ़ी अच्छी ब्रांड है, काफ़ी सही सर्विस देता है आपको। इस लैपटॉप पे एक प्रॉब्लम आई थी नेटवर्क की, वो मैंने उस वीडियो में बताया था। काफ़ी सही सर्विस मेरे को मिली, उन्होंने मेरे घर पे आकर विजिट किया, मेरे नेटवर्क कार्ड को चेंज किया, सारी चीज़ें चेक करी, तब वो गए थे। मेरे को बस कॉल करना था, एक कंप्लेन रेज करनी थी, हो गया, सारी चीज़ें मेरे घर पे आके करी गई है। तो एच पी का सर्विस कुछ इस तरीके का मिल जाता है आपको। तो अगर आपको अच्छी सर्विस चाहिए, लॉन्ग टर्म यूज़ करना है, अच्छे खासे पावरफुल स्पेक्स चाहिए, तो आप ये लैपटॉप ले सकते हो। फोर्टी सिक्स थाउजेंड के अंदर आ रहा है ये लैपटॉप। एंड अगर आपको फोर्टी फाइव, फोर्टी सिक्स तक नहीं जा सकते, forty two, forty three, forty four तक जा सकते हो, तो मैं आपको दिखाता हूँ कुछ लैपटॉप्स। तो ये देख लो, आसूस टफ एफ फिफ्टीन, ये आई फाइव टेन जनरेशन के साथ आता है। इसमें भी आपको सारी चीज़ें वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ का display, sixteen fifty graphics card Nvidia का आपको मिल जाता है, चार जी बी। तो ये लैपटॉप आपको फोर्टी समथिंग, मैं दिखाता हूँ प्राइस कितना आ रहा था, forty two to forty three के के बीच में आ रहा था ये लैपटॉप। तो आप देख सकते हो forty two to forty three के में अगर आपको ये आसूस टफ भी मिल जाती है। इसके थर्मल्स भी काफ़ी सही है, थोड़ा हीट होता है ये लैपटॉप, लेकिन ओवरऑल लैपटॉप को कोई प्रॉब्लम नहीं आती है इससे। थर्म इसके फैंस वगैरह काफ़ी अच्छे काम करते हैं, टफ है तो थोड़ा सा हीट होता है, नाइन्टी डिग्री तक चला जाता है टेम्परेचर इसका, गेमिंग वगैरह करते हो आप तो। तो लेकिन उससे कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, मैं यूज़ कर रहा हूँ उसको। जब मैंने ये एच पी लिया था उसी टाइम पे मैंने आसूस टफ भी लिया था, मेरे फ्रेंड को दिलवाया था, तो उसने लिया है। काफ़ी सही इसकी सारी स्पेक्स, गेम्स वगैरह काफ़ी स्मूथ चलते हैं इस पर। अगर आपको आसूस टफ पसंद है, आपको अगर आर जी बी कीबोर्ड वगैरह चाहिए, बिल्ड क्वालिटी अच्छी चाहिए, एच पी से ओवरऑल मैं कहूँगा बिल्ड क्वालिटी थोड़ी सी बेटर लगती है मेरे को आसूस टफ की, क्योंकि उसमें स्क्रैच रेजिस्टेंट और बाकी सारी मिलिट्री ग्रेड वगैरह प्रोटेक्शन वगैरह मिला हुआ है उसके ऊपर। तो आप उस वाले लैपटॉप को देख सकते हो। अगर आपको आसूस टफ चाहिए तो आपको forty two to forty three के में ये मिल जाएगा, फोर्टी सिक्स के में मेरा HP Pavilion मिल जाएगा ये वाला लैपटॉप। एंड ये आपको आता है आइडिया पैड लेनोवो गेमिंग, ये आपको फोर्टी टू थाउजेंड में मिल रहा था। मैं आपको ग्रुप पे दिखाता हूँ, मैंने इसका परचेज, मैंने इसका प्राइस मेंशन किया था, देख, देख सकते हो ये रहा लैपटॉप। ये फोर्टी टू थाउजेंड के अंदर आ रहा था। ये आपको ऑलमोस्ट ये सारे same specs, I five eleven generation है, पाँच जी आठ जी बी ग्राफिक्स, आठ जी बी रैम है, पाँच सौ बारह जी बी एस एस डी है, चार जी बी ग्राफिक्स है, जी टी एक्स सिक्सटीन फिफ्टी वही मिलता है आपको। एंड इसकी डिस्प्ले शायद वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ है। हम्म, ये रहा वो लैपटॉप, ये फोर्टी एट नाइन नाइन्टी अभी दिखा रहा है ना प्राइस इसका, मैं दिखाता हूँ इसकी। ये फोर्टी टू थाउजेंड के अंदर मिल रहा था, इसके ऊपर भी कार्ड डिस्काउंट्स काफ़ी सारे लग रहे थे और कुछ अलग अलग भी डिस्काउंट्स लग रहे थे। ये फोर्टी टू थाउजेंड के अंदर ही मिल रहा था लैपटॉप आपको। तो यहाँ पे आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ की स्क्रीन मिल जाती है, थर्मल्स भी अच्छे हैं इस लैपटॉप के। तो वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के डिस्प्ले है, इसमें थोड़ा सा कम डिस्प्ले मिलता है आपको। लेकिन आसूस टफ लेने से पहले एक चीज़ ध्यान रखना कि उसकी डिस्प्ले जो है वो एच पी के कंपेयर में आप करोगे तो थोड़ी सी फेडेड डिस्प्ले लगती है आपको, उसकी थोड़ी सी येलोइश टाइप की डिस्प्ले थोड़ी सी फेडेड है, मतलब कलर्स आपको उतने ज़्यादा सैचुरेटेड नहीं दिखते हैं।
In compare to HP Pavilion. तो ये चीज़ आप ध्यान में रख सकते हो। यही कुछ बात थी जो मैं बताना चाहता था आपको इस सेल के रिलेटेड। इस सेल में आपको क्या डील्स मिल रही है, ये वीडियो मैं ओवरऑल सम अप करके ही बना रहा हूँ कि आपको कौन सा लैपटॉप परचेज़ करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए। एम एस आई है तो लेना है, नहीं लेना है, वो सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी आपकी, आई होप। अगर आपको कोई अभी भी इशू है तो आप कमेंट डाउन कर सकते हो, या फिर आप ग्रुप ज्वाइन करके भी पूछ सकते हो मेरे से पर्सनली, वहाँ पे आप अपने मैसेज डाल सकते हो, मैं भी अपने मैसेज डालता हूँ वहाँ पे। एंड ये सारी चीज़ें हैं। तो एम एस आई का लैपटॉप आप अगर थर्टी नाइन थाउजेंड से नीचे लेना है, थर्टी नाइन थाउजेंड के अंदर लेना है, एम एस आई ले लो। फोर्टी फोर्टी वन तक लेना है, आइडिया पैड गेमिंग दिख गया आपको। फोर्टी फोर, फोर्टी टू से फोर्टी फोर के बीच में जाना है, आपको आसूस टफ मिल जाता है forty two to forty three thousand के रेंज में। उससे फोर्टी फाइव से ऊपर जाते हो तो मेरा लैपटॉप HP Pavilion गेमिंग मिल जाता है आपको फोर्टी सिक्स थाउजेंड के रेंज में। अगर आपको उससे भी आगे की डील्स चाहिए कि उससे महंगे लैपटॉप्स आप परचेस कर सकते हो तो आप कमेंट करो, मैं उसकी वीडियो शायद जल्दी आपको दे दूंगा। मेरे को बस थोड़ी बहुत रिसर्च करनी पड़ेगी, मैं दे दूंगा उसके लैपटॉप्स। एंड अगर आपको एम एस आई का लैपटॉप नहीं लेना है, फोर्टी थाउजेंड से नीचे लेना है, तो this is the one Realme book, आप ये देख सकते हो, या फिर ये रेडमी बुक है, आप ये देख सकते हो। ये फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच के साथ आता है, ये फोर्टीन इंच के साथ आता है। तो यही सारी चीज़ें हैं जो आप ध्यान में रख के एक लैपटॉप परचेज़ कर सकते हो। ये काफ़ी सही टाइम है लैपटॉप परचेज़ करने का। जैसे मैंने आपको अपने ऑर्डर्स डिटेल में ले जाकर दिखाया था कि मैंने सिक्सटी थाउजेंड में लिया है ये लैपटॉप, अभी एक साल हुआ है इसका, और अभी फोर्टी सिक्स थाउजेंड में मिल रहा है। सीधा फोर्टीन थाउजेंड का ड्रॉप है इस लैपटॉप पे। और इतने भी पुराने स्पेक्स नहीं हुए हैं इसके जो आप ऑब्सोलेट मानोगे। फिफ्टी सिक्स हंड्रेड एच प्रोसेसर लगा हुआ है, तो काफ़ी सही परफॉर्मेंस देता है आज भी मेरे को। एंड आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। मैं जानता हूँ ये वीडियो थोड़ी सी लेट जा रही है चैनल पे, अभी सेल को दो तीन दिन हो गया, मैं भी काफ़ी परेशान था अभी कुछ दिनों से। मेरा, मैंने अपना एक फ़ोन ऑर्डर किया था अभी, Samsung Galaxy S twenty one F E, काफ़ी सही फ़ोन, काफ़ी सही डील पे मिल रही थी आपको, तो मैंने ये फ़ोन परचेज़ किया। इसकी भी मैं कुछ दिन में इन डेप्थ रिव्यू करके डालूंगा, लेकिन का उस समय तक शायद सेल एंड हो चुकी होगी। लेकिन मैं एक चीज़ स्टेटमेंट बता देता हूँ आपको, अगर आपको अभी भी budget thirty two thirty two thousand का है, फ़ोन लेना है, कैमरा के लिए चाहिए, गेमिंग नहीं करनी है, अच्छी बिल्ड क्वालिटी सैमसंग का फ़ोन प्रीमियम फ्लैगशिप के साथ आपको चाहिए, तो आप एस ट्वेंटी वन एफ ई को अभी भी कंसिडर कर सकते हो। काफ़ी बेटर फ़ोन है ये। एंड अभी जो आप वीडियो रिकॉर्डिंग देख रहे हो वो उसी फ़ोन के फ्रंट कैमरे से रिकॉर्ड हो रही है, कुछ इस तरीके की क्वालिटी आपको मिल रही है। मैं टेन एटी पी पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इतनी ज़्यादा डिटेल्स मैं अभी आपको नहीं दे सकता क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है। एंड दैट वाज इट। तो मैं कुछ दिनों से परेशान इसी फ़ोन के कारण चल रहा था, इसके मैं बताऊँगा आपको अगर वीडियो बनाता हूँ इस फ़ोन की मैं, तो क्या चीज़ें हुई थी मेरे साथ, वो सारी चीज़ें आपको बता दूंगा उस वाली वीडियो के अंदर। अगर आपको कोई प्रॉब्लम या सजेशन है आप कमेंट कर सकते हो, अपना Telegram Group ज्वाइन कर सकते हो, उसके अंदर क्वेश्चंस पूछ सकते हो, जो भी चीज़ें आपको अभी सेल से रिलेटेड है, कोई भी डील वगैरह पूछनी है आप पूछ सकते हो जाके वहाँ पे। So that was it, and I hope you like the video, and if you like the video please give it a thumbs up and don't forget to subscribe the channel. तब तक फिर मिलते हैं किसी और नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड अच्छे डील्स लो flipkart पे जाके, कोई प्रॉब्लम है पूछो, मैं बताऊंगा अच्छे डील्स। एंड चलो शॉपिंग करो, अभी सेल चल रही है।